नमस्कार, डेट है आज की 12 दिसंबर 2022 और आज जो था वो कंडक्ट किया गया था मॉर्निंग सेशन में टेट नॉन मेडिकल का पेपर। ये जो टेट नॉन मेडिकल का पेपर कंडक्ट किया गया था तो इसको हम देखेंगे। सबसे पहले जीके के सेक्शन से जो है हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 121 से। पिछले कल के जो पेपर हुए थे वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो 121 क्वेश्चन देखिए, अभी बोलते हैं in whose court did the great musician Tansen live. तो बोलते हैं कि महान संगीतकार जो तानसेन था वो किसके दरबार में थे? तानसेन आपको पता है अकबर के दरबार में था। ऑप्शन डी सही आंसर। बहुत बार हमने डिस्कस किया है तानसेन के बारे में, अकबर के बारे में। आगे बोलते हैं 122 में बोलते हैं who among the following was not one of the leaders in nationalism. तो बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सा उग्र राष्ट्रवाद के नेताओं में से नहीं था। हमने जो दो तरह के लीडर्स पढ़े हैं, एक तो एक हमने मॉडरेट पढ़े हैं, एक हमने एक्सट्रीमिस्ट पढ़े हैं। यहाँ पर अगर हम ढंग से पढ़ेंगे तो एक्सट्रीमिस्ट पूछा गया है आपसे, उग्र पूछा गया है। तो उग्र में जो नहीं आता था वो गोपाल कृष्ण गोखले नहीं आते थे। ऑप्शन ए सही आंसर है। 123 में बोलते हैं बोलते हैं इबन बतूता जो था वो एक यात्री था, ये कहाँ का यात्री था? तो इबन बतूता की हम बात करें तो इबन बतूता जो था ये मोरक्को का यात्री था। बहुत बार हमने डिस्कस किया है, HPSSC के द्वारा भी बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सीरीज़ देख लीजिए, सीरीज़ बी है इस पेपर की, परंतु सभी पेपरों की सीरीज़ जो है वो सीरीज़ अलग होगी, सेक्शन तो सेम होंगे, क्वेश्चन तो सेम होंगे। 124 देखिए, बोलते हैं which soil is suitable for growing cotton. तो ये ब्लैक सॉइल जो है अच्छी मानी जाती है कॉटन को उगाने के लिए, काली मिट्टी, ऑप्शन सी सही आंसर है। आगे क्वेश्चन बोलते हैं from which part of tree is cinnamon collected. तो दालचीनी जो है वो किस भाग से जो है वो पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? ये पेड़ के बार्क यानी के छाल से जो है वो प्राप्त की जाती है। बहुत बार ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर बोलते हैं which unit is used to measure the thickness of ozone layer. तो ओजोन लेयर की जो मोटाई होती है उसको नापने के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है? ये क्वेश्चन थोड़ा सा नया है, इसको डॉब्सन कहते हैं। डॉब्सन ऑप्शन बी सही आंसर है। पर ये टेट के एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पहले भी पूछे जा चुके हैं। 127 में बोलते हैं बोलते हैं which of the following gas is essential to keep the earth surface warm. तो पृथ्वी का जो सरफेस है उसको गर्म रखने के लिए कोई भी ग्रीन हाउस गैस हमारे पास होगी, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, वो हमारी हेल्प करेगी। ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो सही आंसर है। लगभग हमने भी सभी क्वेश्चन जो था वो डिस्कस किए हुए थे इस पेपर के। तो अगर आपने सारी एक दो महीनों की वीडियोस देखी थी तो आपने सारा पेपर ये कवर कर लिया होगा जीके का। 128 में बोलते हैं when is the World Olympic Day celebrated. World Olympic Day मैंने बताया था आपको 23 जून को जो है वो मनाया जाता है। 23 जून ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 129 में बोलते हैं बोलते हैं रॉकेट साइंटिस्ट जिनका नाम है नंबी नारायण, इनको किस अवार्ड से दिया गया है? इनको शायद ये अवार्ड 2019-20 के आसपास दिया गया था, तो इनको ये पद्म भूषण दिया गया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। पद्म भूषण अवार्ड से जो था वो इनको नवाजा गया था। साइंटिस्ट थे ये, एक रॉकेट साइंटिस्ट थे, ये ज़रूर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं under which article the presidential election is held in India.
तो ये आर्टिकल 55 के तहत आता है प्रेसिडेंट के जो इलेक्शन होते हैं वो। और 72 आपको पता है जो प्रेसिडेंट के पास पावर ऑफ पार्डन होती है, किसी को क्षमा करने की पावर होती है, वो आता है। 131 में बोलते हैं बोलते हैं how many members are there in Commonwealth countries. तो कॉमनवेल्थ कंट्रीज में जो है वो 54 56 के आसपास मेंबर है, यहाँ पर 54 दिया गया है, तो ऑप्शन ए सही मान के चलिए। 132 देखिए, यहाँ पर बोलते हैं कि which state connect South China and Andaman Sea. Geography के सेक्शन में ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था कि स्ट्रेट ऑफ मलक्का जो है, मलक्का की जल संधि जो है, ऑप्शन ए सही आंसर है, ये कनेक्ट करती है साउथ चाइना सी को अंडमान सी से। अगला क्वेश्चन देखिए 133, तो मंडलाज बोलते हैं कि ऋग्वेद में कितने मंडल हैं। मंडलाज के बारे में हमने पढ़ा है कि ऋग्वेद में 10 मंडल हैं। ऋग्वेद का तीसरा मंडल जो है उसमें गायत्री मंत्र आता है। तो ये बड़ा ही कॉमन क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं 134 में बोलते हैं who was the first female capital captain of Azad Hind Fauj. तो जो अदा आज़ाद हिंद फौज थी आपकी, उसके कैप्टन जो पहली महिला थी वो थी लक्ष्मी सहगल। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 135 में बोलते हैं बोलते हैं which country does not share its boundary with Ukraine. तो ये हमने जब नायब तहसीलदार के एग्जाम के लिए पढ़ा था उस टाइम भी पढ़ा था, उसके बाद भी हमने पढ़ा था कि जो यूक्रेन के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करती ना कंट्री, वो कौन सी है आपकी, वो है बुल्गारिया। बुल्गारिया ऑप्शन डी सही आंसर है। पोलैंड तो करती है, पोलैंड और रोमानिया भी करती है, बेलारूस भी करती है। 136 देखिए बोलते हैं who led the East India Company in the battle of Plassey. तो बैटल ऑफ प्लासी जो 1757 के आसपास हुई, 1757 के आसपास, इसको लेड किया गया था किसके द्वारा, रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। आगे बोलते हैं 137 में बोलते हैं how many articles were there originally in the constitution of India. तो बोलते हैं कि ओरिजिनली हम आर्टिकल्स की बात करें ना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, तो 395 आर्टिकल थे। ऑप्शन ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं 138 में, यहाँ पर बोलते हैं in which state was the Panchayati Raj first introduce. तो पंचायती राज सबसे पहले आपको पता है राजस्थान में इंट्रोड्यूस किया गया था। ऑप्शन डी सही आंसर है। ये शायद किसी टेट के एग्जाम में पूछा भी गया था। अगले बोलते हैं भोजरी भोजरी फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है हिमाचल में। तो हिमाचल में जो भोजरी फेस्टिवल मनाया जाता है वो चंबा में मनाया जाता है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में। आगे बोलते हैं author of the book Shimla past and present. Shimla past and present किताब जो थी ये ईजे बक के द्वारा लिखी गई थी। ईजे बक हम पढ़ते हैं, इनका पूरा नाम एडवर्ड जे बक है। ऑप्शन सी सही आंसर है। यहाँ पर जेसी फ्रैंक दिया गया है, जेसी फ्रैंक ने हिमालयन आर्ट किताब लिखी है। नोहरा रिचर्ड दिया गया है, निकोलस रोरिक दिया गया है। तो नोहरा रिचर्ड के द्वारा कौन सी किताब लिखी गई थी? नोहरा रिचर्ड ने जो था वो किताब लिखी थी कंट्री लाइफ किताब। कंट्री लाइफ किताब आपने नाम याद, कंट्री लाइफ से किताब नाम याद रखनी है। और निकोलस रोरिक ने कौन सी लिखी थी? इन्होंने हिमालयाज अबॉर्ड ऑफ लाइट किताब लिखी थी। तो ये नाम तो आपको याद है ही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोलते हैं which is the highest motorable pass in the Himachal Pradesh. तो हाईएस्ट मोटरेबल पास है कुंजुम पास, ऑप्शन बी सही आंसर है, कुंजुम पास सही हो गया।
आगे 142 में बोलते हैं हिमाचल का first green hydrogen mobility station जो है वो कहाँ पर सेटअप किया गया है? तो पहला ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी स्टेशन जो है वो स्थापित किया गया है आपके चंबा में। ऑप्शन ए सही आंसर है। ये क्वेश्चन गिरिराज पत्रिका में डिस्कस हुआ है। आगे बोलते हैं नस्तिल्क एंड सिक्स्ते क्या है? नस्तिल, नस्तलिक और सिक्स्ते जो है ये, तो ये स्टाइल ऑफ हैंडराइटिंग आप इसको कह सकते हैं। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। 144 में बोलते हैं बोलते हैं which Mughal emperor conferred with the title of Raja on Jagat Singh of Kullu. तो कुल्लू के राजा जगत सिंह को ये जो राजा का आ, कहा गया था, कुल्लू का राजा एग्जैक्टली कहा गया था, तो ये किसने कहा था? औरंगजेब ने कहा था। ऑप्शन सी सही आंसर है। 145 में बोलते हैं बोलते हैं in which district is Gemul Siha Behi wildlife sanctuary. आज मॉर्निंग की वीडियो देखी होगी किसने जाने से पहले, तो चंबा सही आंसर करके आए होंगे और यही सही आंसर है, हमने डिस्कस किया था मॉर्निंग में ही। बोलते हैं how many districts were there in Himachal Pradesh till 1966। तो बोलते हैं कि 1966 तक हिमाचल प्रदेश में कुल कितने जिले थे? तो 1966 तक हिमाचल में 10 जिले थे। ऑप्शन डी सही आंसर है। 147 में बोलते हैं बोलते हैं यहाँ पर in whom is the executive power of state vested. तो बोलते हैं कि राज्य की जो कार्यपालिका शक्ति है वो किसके पास होती है, किसके पास निहित होती है? तो ये गवर्नर ऑफ स्टेट के पास होती है। गवर्नर ऑप्शन डी सही आंसर आ जाएगा। आगे 148 में देखिए बोलते हैं under which article of Indian constitution was untouchability abolished. तो अनटचेबिलिटी आर्टिकल 17 के तहत जो है वो इसको समाप्त करने की बात कही गई है। आसान ही क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who is the ex officio chairman of Rajya Sabha. तो बहुत बार पूछा गया है, वाइस प्रेसिडेंट को ex officio chairman of Rajya Sabha कहते हैं, वाइस प्रेसिडेंट को ध्यान रखना है। 150 क्वेश्चन देखिए यहाँ पर बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं what is the minimum age for member of Rajya Sabha. अगर किसी को राज्यसभा का सदस्य बनना है तो उसके लिए मिनिमम एज क्या रखी गई है? तीस रखी गई है। ऑप्शन बी सही आंसर है। आपको पता है हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में तीन राज्यसभा की सीट्स हैं। अब ये तीनों के तीनों राज्यसभा के मेंबर कौन हैं, अगर आपको पता है तो कमेंट करके बता दीजिए। और लोकसभा के लिए जो मिनिमम एज होती है वो 25 इयर्स होती है। 25 इयर्स लोकसभा के लिए होती है। वोट डालने के लिए जो मिनिमम एज होती है वो 18 साल होती है, ये भी ध्यान रखना है। जब भी इस पेपर की आंसर की आएगी ना, एचपी बोस के द्वारा जारी की जाएगी, तो आपको वो ऑफिशियल हमारा जो चैनल है उसके ऊपर प्रोवाइड करवा दी जाएगी इसकी ऑफिशियल आंसर की। हमारा TELEGRAM चैनल ज्वाइन करने के लिए at the rate all exam thirty one इस तरह से अपने TELEGRAM से ज्वाइन करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। वहाँ पर आपको और भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी होती हैं वो आपको मिल जाएंगी। और तैयारी कर रहे हैं ना अगर हाई कोर्ट क्लर्क के एग्जाम की, तो टेस्ट सीरीज़ का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। डेफिनेटली हेल्प मिलेगी ही मिलेगी, एक दो नंबरों की कमी रह जाती है, वो टेस्ट सीरीज़ प्रैक्टिस करके आप अपनी स्टडी को रिफॉर्म कर सकते हैं। और इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.